So hey guys welcome back to my channel this is PrayerPlayer तुम सबका है स्वागत। सो गाइस ये है मेरा नया लुक, इसीलिए मैं कैप पहनता था क्योंकि मैंने अपने बाल हटवा दिए थे ठंडी में और अब गर्मी आ गई है तो मुझे कैप हटाना पड़ा। सो ये है मेरा नया लुक जो कि आज लॉन्च हो रहा है। सो गाइस आज एक बहुत ही बड़ी खबर है यार, बहुत ज़्यादा बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ कह लो, कुछ भी कह लो, PS5 India restock को लेके बहुत बड़ा अपडेट सामने आया है। काफ़ी कुछ जो कि सुन शायद सुन के मैं शॉक हो गया हूँ, शायद तुम लोग भी शॉक में आ जाओ क्योंकि मैं तो भाई आ गया था सच में। सो गाइज़ ये वीडियो एंड तो देखना ताकि तुम्हें मालूम चल जाए क्या चल रहा है एग्जैक्टली। सो गाइज़ आगे बढ़ने से पहले यार मैंने लॉन्च कर दिया हमारा डिस्कॉर्ड सर्वर जो कि है डिस्क्रिप्शन में, जाओ उस पर क्लिक करो, उसके मेंबर बनो और हमारे साथ जुड़ जाओ, हमारी कम्युनिटी के साथ डिस्कशन में पार्ट लो। तुम्हें जो पूछना है तो पूछ सकते हो, जिससे बात करनी है कर सकते हो, जाओ चेक करो अभी के अभी। तो गाइज़ अगर अब तक आपने पार्टिसिपेट नहीं किया है, हमारे चैनल पे हो रहा है सेकेंड गिव अवे जो कि है लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो जाओ उसमें भी पार्टिसिपेट करो, उसके कुछ स्टेप्स हैं फॉलो करो और तुम बन जाओगे गिव अवे का हिस्सा, क्योंकि हमारा जो मोटो है let's give back to the community, उसी के तहत ये हमारा सेकंड गिव अवे है, आगे और भी गिव अवेज होंगे, तो जाओ do participate guys. And guys thank you for all the love and support यार, it means a lot. हमारे फिफ्टीन हंड्रेड कुछ होने ही वाले हैं, थोड़े से रह गए हैं बस, मुझे पता है तुम लोग कर दोगे, करवा दो यार, थोड़े सा जो रह गया करवा दो। लाइक करो गाइस, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, फिफ्टीन हंड्रेड करवा दो बहुत जल्द से जल्द। और गाइस स्टार्ट करते हैं आज का नया वीडियो जो कि है ये। तो यार ये एक पेज है P S is P S five out in India. तो यार उसने कुछ दो ट्वीट किए थे जो कि काफ़ी दिल दहला देने वाले ट्वीट थे। तो ट्वीट है ये, न्यू स्टेटमेंट, मैं खोल देता हूँ। New statement from Sony India on P S five restock advance deposit. We have communicated to all our channel partner to not accept and or collect any advance payment for P S five until they receive any further official announce official information about P S five restock from Sony India. So guys ये मुझे पता है तुम लोग ये मतलब ये शायद इससे बहुत ज़्यादा केओस क्रिएट होने वाला है, क्योंकि इस बंदे ने ये पोस्ट किया है कि news from Sony India, but और इससे शायद कुछ लोगों ने पूछा भी है तो इन्होंने शायद रिप्लाई किया है सोनी इंडिया स्पोक पर्सन। यार इसमें बहुत ज़्यादा केओस क्रिएट होने वाला है क्योंकि तुम सब ने शायद काफ़ी जगह अपना बुक करा दिया है। एंड द सेकेंड है, furthermore we have informed our partner not to make any commitment to the consumer around the availability of P S five restock in India. We would urge the channel partner and consumer to stay in touch with the official Sony platform for further information. So यार ये दो ट्वीट थे जो कि मैं पढ़ के हिल गया और I guess तुम लोग भी पढ़ के हिल चुके होगे। तो यार इसमें इन्होंने बोला है कोई भी एडवांस पेमेंट मत लो क्योंकि अभी कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आई है और रीस्टॉक का भी कुछ अता पता नहीं है। बट तुम्हें पता है जो कि मैंने पहले न्यूज़ कवर करी थी कि सोनी ने खुद ऑफिशियली, सोनी ने खुद रिटेलर बुक को बोला है कि हम मार्च में प्री पी एस फाइव के रीस्टॉक लेके आ रहे हैं। तो गाइस इस ट्वीट से काफ़ी कुछ चेंज हो जाता है सिनेरियो एंड काफ़ी कुछ घूम जाता है, काफ़ी कुछ बदल जाता है कि यार जिनके पैसे जमा है उनका क्या होगा। मुझे पता है कई रिटेलर ले रहे हैं और मैंने जो बताए थे तुम लोग ने शायद वहाँ जाके बुक कराए हैं, वो भी बंदा ले रहा है।
बट इस ट्वीट के आने के बाद एक नया अपडेट सामने आया है जो कि है ये। IGN ने एक न्यूज़ पोस्ट करी है PS5 India restock date delay to the end of March 2021, जो कि अभी न्यूज़ आई है आज ही। और इसमें लिखा है the end has no end. Seriously guys, मुझे समझ, मुझे खुद अब समझ नहीं आ रहा है कि PS5 India restock को लेके क्या हो रहा है। तो इसमें इन्होंने काफ़ी कुछ क्लियरली स्पेसिफाई किया है कि एग्जैक्टली चल क्या रहा है, तो वो जानते हैं कि इन्होंने बोला है कि पहले खुद सोनी ने रिटेलर्स को बोला था मार्च में आने के लिए, और मैंने खुद बोला था अगर इस न्यूज़ के हिसाब से जाएं, अगर मार्च एंड में आता है, क्योंकि जैसा मैंने बोला था और जिसका मैं तुम लोग को प्री ऑर्डर के लिए बोल रहा था वो भी मुझे यही बोल रहा है। मैंने अब तक बात नहीं करी है, मैं शायद कल बात करूँगा। वो भी मुझे यही बोल रहा है कि भैया अप्रैल फर्स्ट वीक या मार्च एंड में आने की उम्मीद है। अगर उसके हिसाब से जाएं तो I guess he is correct, क्योंकि IGN ने भी यही न्यूज़ पोस्ट करी है कि delay to the end of March 2021, क्योंकि एक अप्रैल से नया फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हो रहा है, तो शायद तभी आने की उम्मीद है। There has been a delay in the arrival of next PS5 shipment for the country. Previously the company had told retailer, जो कि पहले हमने न्यूज़ कवर करी थी, बट अब इसके आने के बाद सब कुछ घूम गया है। In fact its own retail portal shop at Etsy, जो कि ये भी मैंने कवर किया था, चेंज हो चुकी है सोल्ड आउट से नोटिफाई मी, बट अब नहीं पता क्या हो रहा है। और इसमें एक और चीज़ है, ये PS4 के भी रीस्टॉक लेके आ रहे हैं प्राइस बढ़ाने के बावजूद, वो भी मैंने कवर किया था कि 2000 प्राइस बढ़ चुके हैं। सोर्सेज ने बताया है कि Sony had an internal meeting on Feb 20 to ascertain its plan for the coming quarter. One of the priority aside from ensuring adequate PS5 restock, it also to bring PS4 in large quantity. भाई अभी सोनी या PS4 पे ध्यान मत दो, आप PS5 लेके आओ। सो यार एग्जैक्टली चल क्या रहा है मुझे खुद समझ नहीं आ रहा है गाइस। अगर इस न्यूज़ के बेसिस पे जाएं तो मार्च एंड तक स्टॉक आने वाले हैं। अगर हम उस ट्वीट के बेसिस पे जाएं, जो कि ट्वीट इसमें भी कवर किया गया है, तो वो कह रहे हैं कि कोई भी एडवांस पेमेंट मत लो, बट मुझे पता है तुम सब ने, बहुत लोगों ने एडवांस पेमेंट करा दी है। तो गाइज अब क्या होगा? Sony does not comment on restock. It told IGN India that customer should stay in touch with retailers regarding future update. This was right after the console sold out, सबको पता ही है। Now, however, the company claims that it has told retailer not to accept any advance payment. अब क्या होगा? तो यार तुम सब ने पेमेंट ऑलरेडी शायद कई लोगों ने करा दिया है, तो देखो यार इसके बाद काफ़ी केओस क्रिएट होगा, तुम्हें लगेगा क्योंकि पैसे शायद तुम लोग के गए डूब रहे। देखो यार ऐसा तो बिल्कुल नहीं होने वाला, क्योंकि मैंने तुम सबको एक ऑफिशियल सोनी रिटेलर ही बताया था। अगर इस न्यूज़ के बेसिस पे जाएं, अगर एंड में जैसा मैंने खुद बोला था और जैसा उसने भी कंफर्म किया था जहां तुम लोगों ने बुक कराया है, उन्होंने भी यही बोला था कि एंड ऑफ मार्च में आएगा, और IGN ने भी यही बोला है। बट ये जो ट्वीट है ये थोड़ा सा हमें डराता है। We have communicated to all our channel partner to not accept और कलेक्ट एनी एडवांस पेमेंट।
मतलब मुझे खुद समझ नहीं आ रहा, मुझे एग्जैक्टली इस ट्वीट का सोर्स, जबकि लोगों ने इनसे पूछा तो इन्होंने इस, इस पेज ने बोला कि सोनी इंडिया स्पोक पर्सन। तो मैं ये नहीं कह रहा कि ये बंदा गलत है, मैं ये नहीं कह रहा कि ये बंदा सही है। जो फीलिंग जो तुम सोच रहे हो वही मैं सोच रहा हूँ। मैं मैं मेरे पास कोई अलग स्पेशल न्यूज़ नहीं है। मैं कल उस रिटेलर से बात करूँगा, डैम श्योर, बट मैंने बात करी थी पहले, उसने एंड ऑफ मार्च बोला था। और अगर हम IGN की न्यूज़ की बात करें तो एंड ये भी एंड ऑफ मार्च ही कह रहे हैं। तो गाइस फिंगर्स क्रॉस्ड, मुझे नहीं पता यार सच में क्या हो रहा है, बट ये न्यूज़ काफ़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है और शायद तुम सबके मतलब तुम लोग के शायद कुछ लोग के होश उड़ जाएंगे कि भाई क्या हो रहा है, हमारे पैसे जमा है ये एंड ऑल। तो गाइस फिक्र मत करो, क्योंकि वो ऑफिशियल रिटेलर है, वो पैसे लेके नहीं भागेगा, वो कोई काला इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं है जो तुम्हारा पैसे लेके भाग जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, अगर आपका मान लो रीस्टॉक नहीं आ रहा है तो वह वो आपके शायद पेमेंट रिफ़ंड कर देगा। ज़्यादा से ज़्यादा ये होगा, क्योंकि जहाँ भी हम प्री बुक कराते हैं उसमें क्लॉज होता है अगर रीस्टॉक या आपको माल नहीं मिला, प्रोडक्ट नहीं मिला, तो आप रिफ़ंड क्लेम कर सकते हो। जैसे लोगों के साथ सेकेंड फेब को हुआ, जैसे लोगों के साथ बारह जैन को हुआ जब फर्स्ट प्री ऑर्डर सेल आया था, लोगों ने बुक किया, पैसे कट गए, बट उनको प्रोडक्ट नहीं मिला, उनको पीस नहीं मिला, PS5 नहीं मिला, तो उनके पैसे रिफ़ंड आ गए। तो गाइज़ इतना मत डरो, क्योंकि वो सोनी ऑफिशियल सोनी सेंटर है। तो मुझे पता है काफ़ी केओस क्रिएट होने वाला है, क्योंकि ये दोनों चीज़ें आपस में मतलब पैरेलल नहीं चलती, दोनों चीज़ें अलग हैं, दोनों चीज़ें क्लैश करती हैं। और एक तरफ ये ट्वीट कहता है कि कोई रीस्टॉक आने की उम्मीद नहीं है, बट एक तरफ IGN खुद कहता है कि एंड ऑफ मार्च में आने की उम्मीद है। तो गाइस मुझे खुद नहीं पता कि क्या हो रहा है, बट लेट्स सी आगे क्या होगा। और जो भी अपडेट आएगा मैं उस पर ज़रूर कवर करूँगा, और कल या परसों मैं बात करूँगा उस रिटेलर से, I am damn sure, और मैं शायद उसकी भी एक वीडियो कवर करूँगा। तो गाइस बहुत कुछ हो रहा है, जैसे तुम कंफ्यूज हो वैसे मैं भी कंफ्यूज हूँ। और uh, देखते हैं अगला अपडेट क्या होता है, अगला क्या आता है। गाइस लाइक करो, Subscribe करो, कमेंट करो, अपना ओपिनियन शेयर करो तुम्हें कैसा लगा। और गाइस Subscribe करो, हमारे फिफ्टीन हंड्रेड होने वाले हैं, बस तुम ही लोग कर सकते हो, तुम सबके सपोर्ट के साथ ही हो सकता है। तो गाइस लाइक करो, Subscribe करो, कमेंट करो। I will see you in the next one, bye bye.